नमश्कार आप देखरे निउस फोर नेशन और मैं स्वाती पांडे आपके साथ बड़ी खबर पतना से जहां आपको बताए पतना के रुपस्पूर इलाके में एक छड़ कारोबारी की हत्या कर दी गई ये दरसल छड़ कारोबारी का नाम रंजन सिंग है जिनके पूत्र ने बताया कि उनके समधी ने उन्हें पहले अपने घर पर बुराया और फिर अपराधियों ने कनपटी पर गोली मार दी और बतादे कि पूरी खबर जो है वो रुपस्पूर थाने की है इस खबर में और भ मुली मार कर हत्या कर दी मृतक रुकनपूरा के आदर्श कॉलिनी के रहने वाले थे घटना के बाद सीटी एसपी पश्चिम राजेस दानापूर एसपी अभिनव धिमान दलबल के साथ घटना स्थल पर पहुंचे और जांच में जुट गया बता दे कि मृतक का पुत्र प्रतेक दीन की तरह पिता जी गुरुवार को मौर्निंग वॉक पर निकले थे उन्होंने कहा कि बेटा जल्दी आओ मेरे समधी सुमन वा उसके भाई पवन सिंग अपने कुछ लोगों के साथ मुझे घेर कर मारपीट कर रहे हैं जिसके बाद मुन्ना बाइक से पिता को ढ हुणने निकल पड़ा कई बार कॉल करने के बाद जब पिता ने फोन नहीं उठाया मुन्ना ने बताया कि थोड़ी देर बाद पुलिस का फोन आया कि आपके पिता जी की उनके समधी अभ्यानंद सिंधा उर्फ सुमन के घर के पास गोली मार कर हत्या कर दी गई है मौके पर पहुचने के बाद मुन्ना ने देखा कि उसकी अमरितक बहन की ससुराल के मेन गेट पर पिता का खून के लथपत सव पड़ा हुआ था मुन्ना ने बताया कि आठ माँ पहले दिल्ली के गुडगाओ में उसके बहन की उसके पती द्वारा हत्या कर सब को फंदे से लटका कर खुदखुसी करने का सकल दिया गया था बहन की हत्या के बाद उसके बहनोई के साथ ससुराल के सभी लोगों पर हत्या की प्राथमी की दर्ज कराई गई है इस मामले में गुड़गाव पुलिस आरोपित दामाद को गिरफतार कर जेल भेज दी है बता दे कि मामला दर्ज होने के बाद बहन के ससुरालवालों ने केस हटाने के लिए दबाव बनाना शुरू कर दिया था वे कई बार पिता जी के साथ लड़ाई छगड़ा किया गया था उनके द्वारा कुछ दबंग लोगों द्वारा धमकी भी दी गई थी लेकिन पिता जी सजा दिलाने पर अड़े हुए थे हत्या की सूचना पर दलबल के साथ पहुँचे सीटी एसपी पश्ची मराजेस दानापूर एसपी अभिनव धिमान ने च्छानबिन करते हुए गटना के पीछे आपसी विवाद है मृतक रंजन सिंग के पुत्री के साथ अभ्यानंद सिना के पुत्र की शादी हुई थी मगर गुडगाओ में पुत्री की हत्या के जुर्म में आरोपित का पुत्र अभी जेल में कैद है उन्होंने बताया कि इनी सब मामलों को लेकर अभ्यानन द्वारा समधी रंजन सिंग को घर पर गुलाया गया और गोली मार कर उनकी हत्या कर दी गई उन्होंने बताया कि रंजन सिंग को दो गोली मारी गई जो उनके सिर्पर लगी है वारदात के बाद सभी आरोपित फरार है घरव आसपास लगे CCTV फुटेज को खंगाला जा रहा है फिलाल सब का पोस्ट मॉटम करा कर अंतिम संसकार के लिए परिजनों को सौप दिया गया है बाकी आरोपित की ग्रफतारी के लिए छापे मारी की जा रही है बताया जा रहा है कि वारदात अब CCTV में क्याद हो गया है तो देखिए खबर पटना के रुपस पूर्थाना इलाके की जहां एक छड़ का रोबारी रंजन सिंग की हत्या की खबर है बता दे कि उनके समधी द्वारा उनकी हत्या की करवाई गई और जिसकी जानकारी उनके पुत्र यानी सुमन ने दी पूरे मामले में पुरिश्चान बिन कर रही है और आरोपितों को पकड़ने के बाद जो कुछ भी अपडेट सामने आईगी उसके साथ हम हाजिर होंगे फिलहाल हमेरी इजाज़त